हेलो एवरीवन, welcome करती हूँ Preeto Ki Easy Recipes में। तो आज हम कोई रेसिपी नहीं लेकर आए हैं, सिर्फ जादुई ट्रिक से बनाएंगे बहुत सारे बत्ती जो पाँच मिनट में सैकड़ों बाती बनाकर तैयार कर सकते हो। और गाइस ये आधे घंटे तक ये जलता है बाती, बहुत मजबूत होता है। मतलब आप अगर तेल भरपूर डालते हो एक बाती में ना तो कम से कम पौन घंटे तक आराम से जल सकता है। और आज हम एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन तरह के बत्ती बताएंगे जो घर में आप बना सकते हो, मार्केट से भी ज़्यादा बढ़िया बना के तैयार कर सकते हो। तो चलिए आज हम इस बत्ती को बनाते हैं जो आपके लिए काफ़ी जो है हेल्प रहेगा और काफ़ी आसान रहेगा। तो सबसे पहले हमने क्या किया है, जो ये फूल बत्ती बनाया है ना, बहुत आसान है, बिल्कुल इजी है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। मतलब जान लो कि पाँच मिनट में सैकड़ों बाती बनाकर तैयार कर सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पे हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी कॉटन की। तो कॉटन तो जो है हर पंसारी के दुकान पर आसानी से मिल जाता है। ये देखिए कॉटन जो होता है ये बहुत आसानी से मिल जाता है। पहले हमारे गांव में ना मनवा के पेड़ होते थे जिसमें से रुई निकलती थी, हमारी दादी वादी बनाती थी। तो हमारी दादी ना मतलब पाँच मिनट में सैकड़ों बाती बनाकर तैयार करती थी। तो आज मैं वही तरीका आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो सबसे पहले क्या करेंगे, गोल बत्ती बनाएंगे। तो इसके लिए क्या करेंगे, बहुत आसान है। इस तरह से आपको एक जगह इसको फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद एक कोना निकाल के और थोड़ा सा घी और जो लाल चंदन आता है ना, उस चंदन को और घी में मिला के इस तरह से हाथों से बल दे देना है। और देखिए मतलब एक सेकंड भी नहीं लगा, मैंने एक फूल बत्ती आपको बना के दिखाया है। और चलिए दूसरा बना कर दिखाते हैं। तो देखिए इस तरह से आपको क्या करना है, पहले इसको सारे मतलब किनारे से इसको निकाल लेना है कोना को। और कोना निकालने के बाद इस तरह से घी और लाल चंदन लगा के बल देना है, मतलब बर देना है। तो ऐसे ही मतलब रेडीमेड जो है लोग बनाते हैं या फिर मशीन से बनाते होंगे, लेकिन मैं हाथों से बना रही हूँ। लेकिन ये देखिए इतने मजबूत ये बाती बनते हैं ना, सच में रेडीमेड के बाती भी फेल हो जाएंगे। बहुत ही गजब का मैं सैकड़ों बाती बनाकर तैयार कर सकती हूँ। और मैं हमेशा से घर में ही बाती बनाकर तैयार करती हूँ, जलाती भी हूँ और काफ़ी देर तक जलता है। तो देखिए गाइस इसी तरह से आपको ये फूल बत्ती बना लेना है। आपको घी में लाल चंदन में लगा के, या फिर आप पीली हल्दी वाली भी बनाना चाहेंगे ना तो घी में थोड़ी सी पीली हल्दी डाल दीजिए, बस आपकी बढ़िया फ्रेश एकदम धूप बत्ती बन के तैयार हो गया। चलिए अब जलाना कैसे है, तो आप क्या करें ना, इसको जो है तो एक मतलब छोटा सा डिब्बा लीजिए, आधा अपना कॉटन रख दीजिए बाती और आधा आप क्या करें घी में डुबो दीजिए इस तरह से।
तो इससे क्या होगा ना, आपको बार बार घी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस एक बाती निकालना है और बस उसको अखंड जोत में रख के जला देना है। ये देखिए, मैं हमेशा ऐसे करती हूँ। ठंडियों में क्या होती है ना, घी जो होता है जम जाता है, तो ये बहुत आसान होता है। बस एक फूल बत्ती निकालिए और दीपक में रख के इस तरह से जला दीजिए। ये देखिए, और ये कम से कम 20 से 25 मिनट तक, यानी कि आधे घंटे तक तक, तक मतलब आराम से जल जाएगा। तो देखिए कितनी बढ़िया जलती है, बिल्कुल भी ज़्यादा लौ नहीं आ रहा है, कम कम लौ आ रहा है और धीरे धीरे कितने अच्छे से जल रहा है। चलिए, अक्सर क्या होता है ना, हम इस तरह के जो लंबे वाले बाती होते हैं ना, आसानी से मैं मार्केट में दस रुपये का ख़रीद लाती हूँ, लेकिन ये जलता नहीं है। मतलब कि इसको जलाने के बाद दो तीन मिनट बाद ना ये बुझ जाता है, बहुत मतलब हल्का होता है, बहुत ज़्यादा मतलब बेजान होती है। तो अब इसको फेंकेंगे तो है नहीं, तो इस तरह से अगर आप बाती लेकर आए हो ना लंबे वाले, तो आप इसको फेंकिए मत, बहुत आसानी से आप इसको क्या करना, बहुत आसान तरीका मैं बताऊंगी, बस आप देखते जाइए वीडियो। हल्का सा हाथों में घी लगाएंगे और क्या करेंगे, ये जो एक बत्ती है ना, इसमें आप क्या करेंगे, दो बाती मिला के, मतलब बहुत हल्की होती है ना, तो आप इसको दो बाती मिला के इसको एक साथ ऐसे बर दीजिए। ऐसे कर करने से क्या होता है ना, बाती जो है भारी हो जाता है और बहुत अच्छे से जलता है और काफ़ी देर तक जलता है। देखिए मैं बर के दिखा रही हूँ ये इस तरह से पहले हाथों में घी लगा के इसको बल दे दे के इसको मोड़ देना है। ये जो मिट्टी के दीपक में हम जलाते हैं ना, इस तरह से छोटे छोटे बाती जलाने में आसान भी होता है और अच्छा भी लगता है, काफ़ी देर तक जलता है। तो चलिए मैं अब इसके मतलब लंबे वाले बातें बनाऊंगी। तो इस तरह से तो दो दो बाती को एक साथ लेके इसको इस तरह से भर देना है। और ये बाती थोड़ी सी ना मजबूत हो जाती है तो बहुत अच्छे से जलती है। और जो हल्की होती है रेडीमेड वाली ना, वो जलती नहीं है, बस हल्का सा दो तीन मिनट तक जलेगा फिर बुझ जाएगा। तो इस तरह से इसको दो दो बाती को एक साथ भरते हुए इसको मजबूत बना ले। ये देखिए इसी तरह से मैंने सारे बाती। और हाँ, आप लोग ना कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और भी बाती की वीडियो चाहिए ना तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मैं एक और नई तरह से बाती बनाऊंगी, जो अभी दिवाली आ रहा है ना, दिवाली में ना सबको बाती की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये देखिए, तो मैंने इस तरह से जो है मतलब यही जान लो पाँच मिनट में मैंने बहुत सारी बत्ती बना के तैयार कर लिया है ये इस तरह से। तो दिवाली आ रही है तो दिवाली में गाइस तो वैसे भी सभी लोग घर में ही बाती बनाते हैं, तो मैं भी घर पे ही बनाती हूँ। रेडीमेड में थोड़ा सा कम लेती हूँ, इसलिए लेती हूँ क्योंकि वो ना ज़्यादा देर तक जलता नहीं है, मेहनत भी करो और जलता भी नहीं है। चलिए ये वाला एक जला के दिखाते हैं। और ये इतने अच्छे जलते हैं, धीरे धीरे जलता है और बिल्कुल भी बुझता नहीं है, मतलब बहुत तेज़ नहीं जलता। जैसे कभी-कभी होता है ना बाती जो है बहुत तेज़ से जलने लगता है, फिर दो मिनट में जल के बुझ जाता है, तो ऐसा नहीं होता। देखिए ये तो ये हमने तिल के तेल में जलाए हैं ये।
तो आपको ना दिवाली की अगर बाती बनाना है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, मैं और सारे बाती का जो है वीडियो लाऊंगी ज़रूर। और इस तरह से क्या करें, आप इसको डिब्बे में भर के रख दें। तो अभी दिवाली के पहले पहले बना के रख दीजिए गाइस, जो है आपको आसान हो जाएगा और आपको ज़्यादा मेहनत का काम पड़ेगा नहीं। तो चलिए आज मैं कलावा की बाती भी बना के दिखाती हूँ। मैं अक्सर क्या करती हूँ ना, रुई की बाती से ज़्यादा कलावे की बाती जलाती हूँ। तो देखिए हमारे पास ये कलावे की बाती है और ये ना कम से कम पौन घंटा यानी कि एक घंटा तक तो जलता ही है। तो क्या करना है, पहले इसको साइज़ का जो है जितना आप जलाते हो ना उससे आप डबल तोड़ लीजिए और इस तरह से क्या करें, एक भारी तली ले लीजिए इस तरह से और इसको इस तरह से इसको भर दीजिए, मतलब हाथों से इसको ऐसे बरते जाए बरते जाए। उसके बाद जब इसको डबल करेंगे ना तो ये अपने आप लिपट जाएगा। ये देखिए इस तरह से आप कर लेना। और ये कलावे की बाती ना बहुत शुभ होता है। हमारे ज्योतिषाचार्य पंडित सुरेश पांडे जी भी बताते हैं, जो कलावे की बाती तिल में के तेल में जलाते हैं ना, उनके घर में कभी आकस्मिक दुर्घटना नहीं होती है, बहुत अच्छा माना जाता है। मैं शुरू से ही जो है पहले मैं कॉटन के बाती जलाती थी, लेकिन अब मैं रक्षा सूत्र के बाती बनाती हूँ इसी तरह से और बना के जलाती हूँ। कम से कम ये घंटों जलता है। ये देखिए बस तेल भरपूर आप डालेंगे ना तो जो है बहुत अच्छे से जलता है। तो देखिए इसी तरह से मैंने दो तीन बाती आपको बना के दिखाया। बहुत आसान है गाइस, मतलब यही जान लो को आप बहुत सारी बाती सिर्फ मिनटों में बना के तैयार कर सकते हो। ये देखिए कितना मतलब बिल्कुल भी मेहनत नहीं करना पड़ा, ना किसी के साथ जो है आपको बाती बनाने की ज़रूरत पड़ी, आप अकेले सैकड़ों बाती बनाकर तैयार कर सकते हो। तो देखिए ये तो ये हमारे रक्षा सूत्र की जो बत्ती है ना, ये मैं अखंड ज्योति में जलाऊंगी और मैं आप लोग को जला के भी दिखाऊंगी। और ये बाती इतनी मजबूत हो जाती है ना बर देने के बाद ना, तो बहुत अच्छे से ये जलती है। और दिवाली के दिन तो वैसे भी अगर दीपक जलाओ ना तो कम से कम आठ नौ घंटे तो जलने ही चाहिए। तो ये वाली बाती मैं अक्सर ही बना के ऐसे ही जलाती हूँ। तो देखिए ये मैं जो अखंड ज्योति जो छोटे वाले हैं ना, मैं इसी में पाइपिंग में डाल के और बस तेल डालूंगी तिल का। तो कभी भी कलावे की बाती अगर जलाए ना तो सरसों के तेल में नहीं, तिल के तेल में जलाएं। ये देखिए कितना अच्छे से जला है और इतना धीमे धीमे जलता है। और ऐसे धीमे धीमे जलने पे ना कम से कम मतलब नौ घंटे तो आराम से जल सकते हैं। तो मैं दिवाली के ऐसे ही मतलब बाती बनाती हूँ और पूरी रात तक जलता है। बस तेल की थोड़ी सी कमी हो जाती है तो तेल आप बीच में डाल सकते हो। देखिए ये तो ये रही हमारी रक्षा सूत्र की बाती। तो आप लोग से मैं उम्मीद करूँगी कि आपको ये मेरी बाती वाली वीडियो कैसी लगी। Please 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 comment box में ज़रूर बताना। अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना, शेयर भी कर देना और प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। और मैं कुकिंग वीडियो बहुत अच्छी अच्छी बनाती हूँ, एकदम हेल्दी तरीके से, कम तेल मसाले में, तो ज़रूर हमारी कुकिंग वीडियो को देखा करें गाइस। और अच्छा लगे तो लाइक भी किया करें और जो ना समझ में आए कमेंट ज़रूर करना, मैं हर कमेंट का रिप्लाई दूँगी। तो ये देखिए हमारी धूप बत्ती सॉरी फूल बत्ती कैसे जली, कैसे लगी वीडियो ज़रूर बताना।